नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम cpct exam july 2023 के लिए कंप्यूटर के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा cpct exam july 2023 के लिए पार्ट नंबर फोर है। इस वीडियो में हम cpct exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी cpct exam में पूछे जा चुके हैं। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई और क्वेश्चन भी तैयार करने मिल जाते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को नोट जरूर करें क्योंकि एक क्वेश्चन से संबंधित कई और क्वेश्चन भी पेपर में बन सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से एमएस वर्ड में दस्तावेज खोज के दौरान कौन सा विकल्प अमान्य है? निम्नलिखित में से एमएस वर्ड में दस्तावेज खोज के दौरान कौन सा विकल्प अमान्य है? पहला क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में जब आप खोज मतलब फाइंड ऑप्शन का यूज करते हैं तो फाइंड ऑप्शन में निम्न में से कौन सा ऑप्शन उपलब्ध नहीं होता है? जब आप एमएस वर्ड में कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, डॉक्यूमेंट मतलब दस्तावेज, और उसमें यदि आप खोज, खोज मतलब फाइंड ऑप्शन का यूज करते हैं तो फाइंड करते समय कौन सा विकल्प उपलब्ध नहीं होता है, यह हमें बताना है। जब आप एमएस वर्ड में कोई फाइल बनाते हैं तो किसी शब्द को सर्च करने के लिए, किसी शब्द को सर्च करने के लिए फाइंड ऑप्शन का यूज किया जाता है। फाइंड की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एफ, और यदि आपको फाइंड किए गए शब्द को किसी नए शब्द से बदलना है, चेंज करना है, तो रिप्लेस ऑप्शन का यूज किया जाता है। रिप्लेस की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एच। फाइंड और रिप्लेस का यूज एमएस वर्ड में किसी शब्द को सर्च करने के लिए और सर्च किए गए शब्द को नए शब्द से बदलने के लिए किया जाता है। जो फाइंड और रिप्लेस की विंडो होती है उसमें कई प्रकार के एडवांस ऑप्शन भी होते हैं जो कि आपको मोर ऑप्शन के अंतर्गत प्राप्त होते हैं। आपने जनरली फाइंड और रिप्लेस का यूज तो किया होगा एमएस वर्ड में, लेकिन जो फाइंड रिप्लेस की विंडो होती है उसमें नीचे एक ऑप्शन होता है मोर, जिसके अंदर कई प्रकार के एडवांस सर्चिंग ऑप्शन होते हैं। उन ऑप्शन से संबंधित ही यह क्वेश्चन हमसे पूछा गया है। जब आप फाइंड और रिप्लेस का यूज करते हैं तो वहां पर कुछ एडवांस फाइंड के ऑप्शन होते हैं, जैसे कि मैच केस, find whole word only, sounds like, इस प्रकार के कई एडवांस ऑप्शन होते हैं, लेकिन वहां पर कोई ऑप्शन ऐसा नहीं होता है नो फॉर्मेटिंग नाम का। मतलब एमएस वर्ड में जब आप फाइंड और रिप्लेस का यूज करेंगे तो फाइंड और रिप्लेस की विंडो में मोर ऑप्शन के अंतर्गत कुछ एडवांस फाइंडिंग ऑप्शन होते हैं, उनमें से एक ऑप्शन हमसे पूछा गया है जो नहीं है, वह होता है नो फॉर्मेटिंग, जबकि वहां पर होता है मैच केस नाम का option, find whole words only, sounds like, इस प्रकार के कई ऑप्शन होते हैं, लेकिन नो फॉर्मेटिंग नाम का कोई ऑप्शन नहीं होता है। इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है। यदि हम यहाँ पर फाइंड और रिप्लेस की विंडो ओपन करें तो आप देख सकते हैं फाइंड एंड रिप्लेस की विंडो में नीचे एक ऑप्शन आता है मोर नाम का, मोर। जब आप इस मोर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फाइंड के साथ और रिप्लेस के साथ आपको नीचे कुछ सर्च ऑप्शन भी दिए जाते हैं, यह आपसे पूछे गए हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन होता है match case, find whole word only, use wild card, sound like, इस प्रकार के कई ऑप्शन होते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नो फॉर्मेटिंग नाम का नहीं होता है। यह क्वेश्चन हमसे पूछा गया था। तो जब आप फाइंड रिप्लेस का यूज करते हैं, इस विंडो में मोर ऑप्शन के अंतर्गत कुछ ऑप्शन आते हैं जिसका क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, लेकिन वहां पर नो फॉर्मेटिंग नाम का कोई ऑप्शन नहीं होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है Microsoft Windows help and support centre को खोलने के लिए विंडोज की के साथ निम्न में से कौन सी फंक्शन कुंजी का उपयोग किया जाता है? Microsoft Windows help and support centre खोलने के लिए विंडोज की के साथ निम्न में से कौन सी फंक्शन कुंजी का उपयोग किया जाता है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का जो हेल्प एंड सपोर्ट सेंटर होता है उसको खोलने के लिए विंडोज की के साथ कौन सी फंक्शन की को प्रेस करना होता है। आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस में देखा होगा, हमने एक क्वेश्चन पढ़ा है कि हेल्प ओपन करने के लिए, किसी भी सॉफ्टवेयर में हेल्प ओपन करने के लिए F1 function की का उपयोग किया जाता है। F1 maximum software में, मैक्सिमम सॉफ्टवेयर में हेल्प प्राप्त करने के लिए F1 function की का यूज किया जाता है और आप इसे विंडोज की के साथ भी प्रेस कर सकते हैं। मतलब विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में हेल्प प्राप्त करने के लिए F1 function की को प्रेस कर सकते हैं या विंडोज की के साथ भी F1 function की को प्रेस किया जा सकता है। हेल्प के लिए याद रखना है F1 function की का उपयोग किया जाता है। मैक्सिमम सॉफ्टवेयर में हेल्प प्राप्त करने के लिए F1 shortcut की का यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? हमें चार डिवाइस के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है। यह क्वेश्चन भी cpct के पुराने पेपर में पूछा गया है। इस प्रकार के सिंपल क्वेश्चन भी पेपर में आते हैं। ऐसा नहीं है कि cpct के पेपर में केवल कठिन क्वेश्चन आते हैं, सरल क्वेश्चन भी आते हैं, मीडियम लेवल के क्वेश्चन भी आते हैं और इजी क्वेश्चन भी आते हैं। आप देख सकते हैं हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है। हमें चार डिवाइस के नाम दिए गए हैं और हमें बताना है इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है। तो कीबोर्ड तो एक इनपुट डिवाइस है, माउस भी एक इनपुट डिवाइस है, स्कैनर भी एक इनपुट डिवाइस है, लेकिन जो प्रिंटर है, प्रिंटर इनपुट डिवाइस नहीं है, प्रिंटर तो एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, प्रिंटर एक इनपुट डिवाइस नहीं है, प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रण मतलब कि प्रिंटिंग कार्य आरंभ करने के लिए कौन से केबल आवश्यक होते हैं? मुद्रण मतलब प्रिंटिंग कार्य आरंभ करने के लिए कौन से केबल, केबल मतलब वायर आवश्यक होते हैं। यदि आपको प्रिंटिंग का वर्क स्टार्ट करना है, यदि आपको प्रिंट आउट निकालना है, तो आपको कौन-कौन से केबल की या वायर की आवश्यकता होगी। जब आप कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, कोई फाइल बनाते हैं, तो उसकी हार्ड कॉपी प्राप्त करने के लिए प्रिंट ऑप्शन का यूज किया जाता है। आपने जो भी डॉक्यूमेंट बनाया है, जो भी फाइल बनाई है, यदि उसका आपको हार्ड कॉपी आउटपुट प्राप्त करना है तो प्रिंट ऑप्शन का यूज किया जाता है। प्रिंट ऑप्शन के शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस पी, और जिसके लिए प्रिंटर का होना आवश्यक होता है। लेकिन हमसे क्वेश्चन पूछा गया है प्रिंटिंग कार्य आरंभ करने के लिए कौन से केबल आवश्यक होते हैं। केबल मतलब वायर से है यहां पर। ऑप्शन नंबर ए है पावर केबल और internet cable, option number B है पावर केबल और cat six cable, option number C है पावर केबल और data cable, option number D है पावर केबल और कैट फाइव केबल। यदि हमें प्रिंट आउट निकालना है तो प्रिंटर की आवश्यकता है और प्रिंटर के साथ हमें दो केबल यूज करनी होती हैं, दो। एक तो प्रिंटर को ऑन करना तो प्रिंटर की पावर केबल, और प्रिंटर को कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए डेटा केबल की आवश्यकता होती है। इंटरनेट केबल की आवश्यकता तो है नहीं है। और कैट सिक्स और कैट फाइव यह तो नेटवर्किंग की केबल होती है, नेटवर्किंग की केबल। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। यदि हमें प्रिंटर का उपयोग करना है, प्रिंट आउट निकालना है, तो एक तो प्रिंटर की पावर केबल लगानी होगी ताकि प्रिंटर ऑन हो जाए, और प्रिंटर को कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए डेटा केबल लगानी होगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, power cable और डेटा केबल का होना आवश्यक होता है प्रिंटिंग कार्य को करने के लिए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी हार्डवेयर डिवाइस ने हाल ही में काम करना बंद कर दिया है तो समस्या का लागत प्रभावी समाधान क्या हो सकता है? यदि किसी हार्डवेयर डिवाइस ने हाल ही में काम करना बंद कर दिया है तो समस्या का लागत प्रभावी समाधान क्या हो सकता है? हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया है हार्डवेयर से संबंधित। यदि किसी हार्डवेयर डिवाइस ने हाल ही में काम करना बंद कर दिया है तो इस प्रॉब्लम का कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन क्या हो सकता है? आपके कंप्यूटर से कोई हार्डवेयर डिवाइस जुड़ी है, जैसे कि प्रिंटर है, स्कैनर है, जो अभी तक वर्क कर रही थी लेकिन अब उसने वर्क करना बंद कर दिया है, तो आपके पास सबसे अच्छा एक कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन क्या हो सकता है? ऑप्शन नंबर ए है डिवाइस ड्राइवर को अनइंस्टॉल कर। डिवाइस ड्राइवर को अनइंस्टॉल कर मतलब डिवाइस ड्राइवर क्या होता है? डिवाइस ड्राइवर जो भी हार्डवेयर डिवाइस होती हैं उनसे संबंधित जो सॉफ्टवेयर होते हैं उन्हें कहा जाता है डिवाइस ड्राइवर। किसी भी स्पेशल हार्डवेयर डिवाइस का जो सॉफ्टवेयर होता है उसे कहा जाता है उस डिवाइस का ड्राइवर, मतलब सॉफ्टवेयर किसी भी हार्डवेयर डिवाइस को कंट्रोल करता है उस डिवाइस का ड्राइवर। तो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है डिवाइस ड्राइवर को अनइंस्टॉल कर। ऑप्शन नंबर बी है उस डिवाइस को निकाल कर दूसरी डिवाइस इंस्टॉल कर, मतलब जो डिवाइस खराब हो गई उसको हटाकर नई डिवाइस लगा देंगे। ऑप्शन नंबर सी क्या है? डिवाइस ड्राइवरों को दोबारा इंस्टॉल कर। और ऑप्शन नंबर डी है कंप्यूटर बंद कर। यदि कोई हार्डवेयर डिवाइस अभी तक वर्क कर रही थी लेकिन अब वो बंद हो गई है, वो वर्क नहीं कर रही है, तो आपके पास सबसे सस्ता या कॉस्ट इफेक्टिव समाधान क्या होगा यह हमें बताना है। तो यदि हम ड्राइवर को अनइंस्टॉल कर देंगे तो हार्डवेयर डिवाइस वैसे भी वर्क नहीं करेगी। यदि हम नई डिवाइस लगाएंगे तो कॉस्ट बढ़ जाएगी, और यदि हम कंप्यूटर को बंद कर देंगे तो डिवाइस वर्क ही नहीं करेगी। मतलब आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, उस डिवाइस का जो ड्राइवर है उसको दोबारा इंस्टॉल करेंगे ताकि हमारी डिवाइस वर्क करने लगे। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। यदि कोई हार्डवेयर डिवाइस वर्क करना बंद कर देती है तो हम उस हार्डवेयर डिवाइस के ड्राइवर को दोबारा इंस्टॉल करके देख सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैंडर्ड ऑडियो और photo compact disc blank drive का उपयोग करके चलाए जाते हैं। स्टैंडर्ड ऑडियो और photo compact disc blank drive का उपयोग करके चलाए जाते हैं। इस क्वेश्चन को आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना है, आप इसका आंसर समझ जाएंगे। स्टैंडर्ड ऑडियो और फोटो कॉम्पैक्ट डिस्क वर्ड आ रहा है, कॉम्पैक्ट डिस्क। कॉम्पैक्ट डिस्क किसका फुल फॉर्म होता है? सीडी का। यदि आपके पास सीडी है किसी ऑडियो की या फोटोज की और आप उसको प्ले करना चाहते हैं, चलाना चाहते हैं, तो सीडी को चलाने के लिए कौन सी ड्राइव का उपयोग किया जाता है? सीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Compact disc. हमसे क्वेश्चन यह पूछा गया है, यदि आपके पास स्टैंडर्ड ऑडियो और फोटो कॉम्पैक्ट डिस्क है, मतलब सीडी है, आप उसको ब्लैंक ड्राइव का उपयोग करके चला सकते हैं। यदि आपके पास कोई ऑडियो की सीडी है या फोटो की सीडी है तो आप उसे किस ड्राइव में लगाकर चला सकते हैं? ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। यदि हमें कोई सीडी या डीवीडी को प्ले करना होता है तो हमें सीडी या डीवीडी ड्राइव की आवश्यकता होती है। कंप्यूटर सिस्टम में, लैपटॉप में जिस पार्ट में, जिस हार्डवेयर पार्ट में सीडी डीवीडी को लगाया जाता है उसे कहा जाता है सीडी रोम ड्राइव या डीवीडी ड्राइव, जहां पर हम सीडी और डीवीडी को लगाते हैं। कंप्यूटर सिस्टम में, लैपटॉप में आपने देखा होगा पहले सीडी प्लेयर भी आते थे जिसमें आप सीडी को रखते थे और प्ले करते थे, वह एरिया कहलाता है सीडी ड्राइव या सीडी रोम ड्राइव। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, CD ROM. CD ROM drive में सीडी को रखकर हम प्ले कर सकते हैं और ऑडियो या फोटो को देख सकते हैं, सुन सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. हमें अपने कंप्यूटर सिस्टम में, लैपटॉप में सीडी को प्ले करने के लिए सीडी रोम ड्राइव की आवश्यकता होती है और डीवीडी को प्ले करने के लिए डीवीडी ड्राइव की आवश्यकता होती है। यहां पर आपको दो तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। यूएसबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Universal serial bus. Universal serial bus जो कि कंप्यूटर सिस्टम का एक पोर्ट होता है। सीडी रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? Compact disc read only memory. Compact disc read only memory. तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, standard audio और photo compact disc CD ROM drive का उपयोग करके चलाए जाते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूगल ड्राइव में निम्नलिखित में से किस बॉक्स का उपयोग किसी विशेष फाइल को खोजने के लिए किया जाता है? गूगल ड्राइव में निम्नलिखित में से किस बॉक्स का उपयोग किसी विशेष फाइल को खोजने के लिए किया जाता है? यह क्वेश्चन गूगल ड्राइव से संबंधित है। गूगल ड्राइव से। गूगल ड्राइव क्या है? गूगल ड्राइव गूगल कंपनी का एक प्रोडक्ट है, गूगल ने बनाया है, जो कि क्लाउड की सुविधा देता है। आप गूगल पर या जीमेल पर अपना जो डेटा स्टोर करते हैं वह गूगल ड्राइव पर स्टोर किया जाता है। यदि आपने जीमेल अकाउंट बनाया है तो आपको गूगल ड्राइव भी दी जाती है, जिसमें आप 15 जीबी तक डेटा को फ्री ऑफ कॉस्ट स्टोर कर सकते हैं। गूगल ड्राइव एक क्लाउड प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अपना डेटा स्टोर कर सकते हैं। इंटरनेट पर डेटा को रखने के लिए आप गूगल ड्राइव का यूज कर सकते हैं, जिसे गूगल कंपनी ने बनाया है। इसमें आप 15 जीबी तक, 15 जीबी तक फ्री ऑफ कॉस्ट डेटा को स्टोर कर सकते हैं। आप अपने जीमेल अकाउंट के माध्यम से गूगल ड्राइव में लॉगिन कर सकते हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, गूगल ड्राइव में निम्नलिखित में से किस बॉक्स का उपयोग किसी विशेष फाइल को खोजने के लिए किया जाता है। आपने जो भी डेटा, जो भी फाइल फोल्डर गूगल ड्राइव पर रखे हैं, यदि आपको किसी फाइल को सर्च करना है तो आप कौन से बॉक्स का यूज करेंगे। यहां पर साफ लिखा है खोजने के लिए, मतलब कौन सा बॉक्स यूज होगा, सर्च बॉक्स। सर्च मतलब क्या होता, खोजना, ढूंढना। तो सर्च करने के लिए कौन सा बॉक्स यूज किया जाएगा, सर्च बॉक्स यूज किया जाएगा। इस टाइप से आपको क्वेश्चन को थोड़ा सा समझना है। आपको आंसर कई बार क्वेश्चन में ही दिया जाता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया था गूगल ड्राइव में निम्नलिखित में से किस बॉक्स का उपयोग किसी विशेष फाइल को खोजने के लिए, सर्च करने के लिए किया जाता है। तो जनरली सर्च करने के लिए कौन सा बॉक्स यूज होता है, सर्च बॉक्स यूज होता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट एक्सप्लोरर निम्न में से किसके अंतर्गत आता है? इंटरनेट एक्सप्लोरर निम्न में से किसके अंतर्गत आता है? हमें एक सॉफ्टवेयर का नाम दिया गया है इंटरनेट एक्सप्लोरर, और हमसे पूछा गया है यह किसके अंतर्गत आता है? ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत, कंपाइलर के अंतर्गत, इंटरप्रेटर के अंतर्गत या ब्राउजर के अंतर्गत। ब्राउजर, जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है यह एक ब्राउजर होता है, ब्राउजर जिसे हम वेब ब्राउजर भी कहते हैं। वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर है Internet Explorer. Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera Mini, Apple Safari, यह सभी वेब ब्राउजर होते हैं। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर एक वेब ब्राउजर है। वेब ब्राउजर होता क्या है? वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जो कि किसी वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने की सुविधा प्रदान करता है। यदि हमें किसी वेब पेज को ओपन करना है, किसी वेबसाइट को ओपन करना है, तो हमें वेब ब्राउजर की आवश्यकता होती है। वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जो कि वेब पेज और वेबसाइट को ओपन करने के लिए उपयोग किया जाता है। Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome, Opera Mini, Microsoft Edge और एप्पल सफारी, यह सभी वेब ब्राउजर होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, browser. Internet Explorer एक वेब ब्राउजर होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष रूप से कॉन्फ़िगर किए गए किसी एफटीपी सर्वर से आपके कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन को कॉपी करने की प्रक्रिया को ब्लैंक कहा जाता है। विशेष रूप से कॉन्फ़िगर किए गए किसी एफटीपी सर्वर से आपके कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन को कॉपी करने की प्रक्रिया को ब्लैंक कहा जाता है। इस क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहां पर लिख दिया गया है विशेष रूप से कॉन्फ़िगर किए गए किसी एफटीपी सर्वर से आपके कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन को कॉपी करने की प्रक्रिया को ब्लैंक कहा जाता है। आपको यहां दो क्वेश्चन पहले तैयार करने हैं। आपका जो कंप्यूटर होता है वह कहलाता है क्लाइंट कंप्यूटर या लोकल कंप्यूटर, और जहां पर इंफॉर्मेशन रखी होती है वह कहलाता है सर्वर कंप्यूटर, जैसे कि इंटरनेट। तो इंटरनेट पर सभी प्रकार की जानकारी सर्वर पर होती है। जब हम सर्वर से किसी जानकारी को क्लाइंट कंप्यूटर पर कॉपी करते हैं, लाते हैं, तो उसे कहा जाता है इंफॉर्मेशन को डाउनलोड करना। और जब क्लाइंट कंप्यूटर से सर्वर कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन को भेजा जाता है तो उसे कहा जाता है अपलोड करना, मतलब अपलोडिंग। तो जब हम किसी सर्वर की जानकारी को क्लाइंट कंप्यूटर पर कॉपी करते हैं तो वह कहलाती है डाउनलोडिंग, और जब क्लाइंट की जानकारी को सर्वर पर अपलोड करते हैं तो वह कहलाती है अपलोडिंग। यहां पर आपको विशेष रूप से कॉन्फ़िगर में कंफ्यूज नहीं होना है, आपको तो याद रखना है यदि सर्वर से जानकारी को क्लाइंट कंप्यूटर पर या लोकल कंप्यूटर पर लाया जाता है तो उसे कहते हैं डाउनलोडिंग, और क्लाइंट या लोकल कंप्यूटर की जानकारी को जब सर्वर पर ले जाया जाता है तो उसे कहते हैं अपलोडिंग। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए डाउनलोडिंग। विशेष रूप से कॉन्फ़िगर किए गए किसी एफटीपी सर्वर से आपके कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन को कॉपी करने की प्रक्रिया को डाउनलोडिंग कहा जाता है, और आपके कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन को सर्वर पर भेजने की प्रक्रिया को अपलोडिंग कहा जाता है। यहां पर आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, एफटीपी का फुल फॉर्म। एफटीपी का फुल फॉर्म होता है file transfer protocol, file transfer protocol. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में फॉन्ट के आकार को बढ़ाने के लिए निम्न में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? एमएस वर्ड में फॉन्ट के आकार को, मतलब फॉन्ट साइज को बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए निम्न में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड में पूछा गया है। एमएस वर्ड में यदि आपको फॉन्ट साइज को बढ़ाना है तो आप कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? यहां पर आपको एक साथ सात आठ क्वेश्चन तैयार करने मिलेंगे। आप सभी क्वेश्चन को नोट जरूर करें। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होती है? डिफॉल्ट फॉन्ट साइज होती है इलेवन।
एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है? 11 होती है। एमएस वर्ड में यदि आपको फॉन्ट साइज को बढ़ाना है, फॉन्ट साइज को बढ़ाना है तो आप कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन का यूज कर सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन। और फॉन्ट साइज को घटाना है तो कंट्रोल शिफ्ट लेस देन का यूज कर सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से फॉन्ट साइज बढ़ती है, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से फॉन्ट साइज घटती है, लेकिन यह एक साथ मल्टीपल पॉइंट में फॉन्ट साइज को बढ़ाती है और घटाती है। लेकिन यदि आपको सिंगल पॉइंट से फॉन्ट साइज को बढ़ाना है और सिंगल पॉइंट से फॉन्ट साइज को घटाना है तो बढ़ाने के लिए होता है कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट और घटाने के लिए होता है कंट्रोल के साथ ओपन वाला बिग ब्रैकेट। यदि आपको फॉन्ट साइज को सिंगल पॉइंट से बढ़ाना है तो कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट प्रेस किया जाता है, और यदि सिंगल पॉइंट से फॉन्ट साइज को घटाना है तो कंट्रोल के साथ ओपन वाला बिग ब्रैकेट प्रेस किया जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एमएस वर्ड में मिनिमम फॉन्ट साइज कितनी हो सकती है, तो मिनिमम हो सकती है 1। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एमएस वर्ड में मैक्सिमम फॉन्ट साइज कितनी हो सकती है, वह हो सकती है 1638 तक। एमएस वर्ड में मिनिमम फॉन्ट साइज होती है 1, मैक्सिमम होती है 1638। और यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एमएस वर्ड में फॉन्ट साइज लिस्ट में या font size drop down list में मिनिमम फॉन्ट साइज कितनी होती है, फॉन्ट साइज लिस्ट में या font size drop down list में मिनिमम फॉन्ट साइज होती है 8 और मैक्सिमम होती है 72। यदि फॉन्ट साइज को आप लिस्ट से देखेंगे तो लिस्ट में मिनिमम कितनी मिलेगी आपको 8 और मैक्सिमम कितनी मिलेगी 72, 72। लेकिन यदि शॉर्टकट की से बढ़ाएँगे तो आप मिनिमम कर सकते हैं 1 तक और मैक्सिमम कर सकते हैं 1638 तक। डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है 11। कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से फॉन्ट साइज को बढ़ाया जाता है, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से फॉन्ट साइज को घटाया जाता है। लेकिन यह शॉर्टकट की मल्टीपल पॉइंट में फॉन्ट साइज को बढ़ाते हैं और घटाते हैं, जबकि कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट सिंगल पॉइंट से फॉन्ट साइज को बढ़ाता है और कंट्रोल के साथ ओपन वाला बिग ब्रैकेट सिंगल पॉइंट से फॉन्ट साइज को घटाता है। यहां पर हमने फॉन्ट साइज से संबंधित कई प्रकार की जानकारी को एक साथ समझा। अब हम इन सभी को एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। आप देख सकते हैं एमएस वर्ड में अभी हमने जो टेक्स्ट टाइप किया है इसकी डिफॉल्ट फॉन्ट साइज होती है 11। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होती है, 11 होती है। और यदि font size drop down list में आपसे पूछा जाता है मिनिमम फॉन्ट साइज कितनी होती है, तो एमएस वर्ड के font size drop down list में मिनिमम फॉन्ट साइज होती है 8, मैक्सिमम होती है 72। जो फॉन्ट साइज का ड्रॉप डाउन लिस्ट होता है इसमें मिनिमम फॉन्ट साइज होती है 8 और मैक्सिमम होती है 72।
आपको यदि फॉन्ट साइज को शॉर्टकट की से सिंगल सिंगल पॉइंट बढ़ाना है तो आप कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट प्रेस करें। आप देख सकते हैं सिंगल सिंगल पॉइंट से फॉन्ट साइज को बढ़ाया जा रहा है, कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट। और यदि आपको फॉन्ट साइज को सिंगल सिंगल पॉइंट से घटाना है, कम करना है, तो आप कंट्रोल के साथ ओपन वाला बिग ब्रैकेट प्रेस करें। इससे फॉन्ट साइज को सिंगल सिंगल पॉइंट घटा दिया जाता है। और यदि मल्टीपल पॉइंट के साथ आपको फॉन्ट साइज को बढ़ाना है तो आप कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन का यूज करें। कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से आप फॉन्ट साइज को एक साथ मल्टीपल पॉइंट से बढ़ा सकते हैं और मैक्सिमम आप फॉन्ट साइज को कर सकते हैं 1638 तक। एमएस वर्ड में मैक्सिमम फॉन्ट साइज हो जाती है 1638। और यदि आपको मल्टीपल पॉइंट के साथ फॉन्ट साइज को घटाना है, डिक्रीज करना है, तो आप कंट्रोल शिफ्ट लेस देन का यूज करें और कंट्रोल शिफ्ट लेस देन का उपयोग करके आप फॉन्ट साइज को मिनिमम 1 तक कर सकते हैं, मैक्सिमम 1638 तक और मिनिमम 1 तक आप इसको कर सकते हैं। यह होते हैं फॉन्ट साइज से संबंधित कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चन। यहां पर हमने एक साथ कई क्वेश्चन तैयार करे। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बिग ब्रैकेट प्रेस करके हम फॉन्ट साइज को बढ़ा सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट के लिए एक फाइल एक्सटेंशन है? निम्नलिखित में से कौन सा एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट के लिए एक फाइल एक्सटेंशन है? हमसे एमएस वर्ड का एक्सटेंशन पूछा गया है। एक्सटेंशन, जब आप एमएस वर्ड में कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, कोई फाइल बनाते हैं, तो उसके लिए आप कौन सा एक्सटेंशन यूज करते हैं? एमएस वर्ड में जो फाइल बनती है उस फाइल को कहा जाता है डॉक्यूमेंट। एमएस वर्ड में फाइल को जो एमएस वर्ड में जो फाइल बनती है उसे क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट। और फाइल का बाय डिफॉल्ट नाम होता है डॉक्यूमेंट 1। एमएस वर्ड की फाइल का डिफॉल्ट नेम क्या होता है? डॉक्यूमेंट 1। और एमएस वर्ड की फाइल का एक्सटेंशन होता है dot D O C X, dot D O C X. M S Word की फाइल का एक्सटेंशन होता है डॉट डी ओ सी एक्स। यहां पर आपको तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। डॉट जी आई एफ एक ग्राफिक्स फाइल फॉर्मेट है, ग्राफिक्स फाइल फॉर्मेट जिसका फुल फॉर्म होता है graphics interchange format, graphics interchange format. जो वेब पेज होते हैं, वेब पेज, उनका एक्सटेंशन होता है डॉट एच टी एम या dot H T M L. Web page dot H T M या dot H T M L extension से सेव किए जाते हैं। एच टी एम एल का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। और डॉट ए बी आई एक वीडियो फाइल फॉर्मेट है जिसका फुल फॉर्म होता है audio video interleave, audio video interleave. यह ऑडियो और वीडियो दोनों को सपोर्ट करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, MS Word document का एक्सटेंशन डॉट डी ओ सी एक्स होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दीपिका रूलर को छुपाना चाहती है तो उसे व्यू चुनना होगा और एमएस वर्ड में ब्लैंक चेक बॉक्स का चयन करना होगा। एमएस वर्ड का एक और क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, यदि दीपिका रूलर को छुपाना चाहती है तो उसे व्यू चुनना होगा। हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि यदि हमें रूलर लाइन को हाइड करना है, रूलर लाइन को, तो हमें व्यू मेनू के अंतर्गत कौन से चेक बॉक्स को ऑन करना होगा। यदि हमें रूलर लाइन को शो करना है या हाइड करना है तो व्यू मेन्यू के अंदर या व्यू टैब के अंतर्गत हमें कौन से चेक बॉक्स को ऑन करना होगा, सिलेक्ट करना होगा। एमएस वर्ड में एक रूलर लाइन होती है, रूलर लाइन आपने देखा होगा स्केल के जैसे एक लाइन होती है जिस पर कुछ नंबर लिखे होते हैं, जिसका यूज मेजरमेंट करने के लिए किया जाता है। हम रूलर लाइन को व्यू मेन्यू से, व्यू टैब से शो भी कर सकते हैं, हाइड भी कर सकते हैं, और वहां पर एक ऑप्शन होता है रूलर नाम का। रूलर लाइन को शो और हाइड करने के लिए ऑप्शन भी कौन सा है, रूलर ही है। आप यदि क्वेश्चन को समझें तो क्वेश्चन में ही आंसर दिया गया है। यदि दीपिका रूलर को छुपाना चाहती है, रूलर लाइन जो होती है उसको हाइड करना है, छुपाना है, तो व्यू टैब के अंतर्गत एमएस वर्ड में रूलर नाम के चेक बॉक्स को सिलेक्ट करना होता है। इस चेक बॉक्स से आप रूलर लाइन को शो भी कर सकते हैं और हाइड भी कर सकते हैं, जो कि व्यू टैब के अंतर्गत प्राप्त होता है। इसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं। एमएस वर्ड में यह होती है रूलर लाइन, आप देख सकते हैं रूलर लाइन जिस पे नंबर लिखे गए हैं, यह हॉरिजॉन्टल रूलर लाइन है, यह वर्टिकल रूलर लाइन है। इनको आप व्यू टैब के अंतर्गत रूलर नाम के ऑप्शन से ऑन भी कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं, शो भी कर सकते हैं और हाइड भी कर सकते हैं। तो रूलर लाइन को यदि हाइड करना है या शो करना है तो व्यू टैब के अंतर्गत रूलर नाम के ऑप्शन का यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड टेबल में ऑटो फिट बटन का उपयोग निम्न के लिए किया जाता है। एमएस वर्ड टेबल में ऑटो फिट बटन का उपयोग निम्न के लिए किया जाता है। एमएस वर्ड से एक और क्वेश्चन पूछा गया है जो कि टेबल टॉपिक से संबंधित है। टेबल, टेबल क्या होती है? टेबल मल्टीपल रो और मल्टीपल कॉलम का कलेक्शन होती है। एक टेबल का उपयोग इंफॉर्मेशन को रो और कॉलम में अरेंज करने के लिए किया जाता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, एमएस वर्ड टेबल में ऑटो फिट बटन का उपयोग निम्न के लिए किया जाता है। ऑटो फिट बटन से क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए है, प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को टेक्स्ट के आकार जितना बोल्ड होने के लिए प्रारूपित करें, जो ऑटोफिट ऑप्शन है वह क्या करेगा? क्या प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को टेक्स्ट के आकार जितना बोल्ड होने के लिए फॉर्मेट करेगा? मतलब आपने जो टेक्स्ट कॉलम के अंदर लिखा है वह बोल्ड होने के लिए फॉर्मेट करता है। ऑप्शन नंबर बी है कॉलम में सबसे लंबे सेल में टेक्स्ट के रूप में केवल उतना ही चौड़ा होने के लिए प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को प्रारूपित करे। आपकी टेबल में कॉलम में जो सबसे लंबा सेल है, सबसे बड़ा सेल है, बाकी सभी सेल को क्या उसी सेल के जितना चौड़ा करने के लिए करता है फॉर्मेट? ऑप्शन नंबर सी क्या है? टेक्स्ट को कट करने और नए स्थान पर पेस्ट करने के लिए करता है। ऑप्शन नंबर डी है बड़े डॉक्यूमेंट को और अधिक पठनीय बनाने के लिए, रीडेबल बनाने के लिए। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है एमएस वर्ड टेबल में ऑटो फिट बटन का उपयोग क्या है। ऑटो फिट, ऑटो फिट के आप नाम से समझिए, ऑटोमेटिक फिट कर देना। ऑटोमेटिक फिट कर देना मतलब आपने जो टेबल बनाई है, टेबल में यह कॉलम है, आप कॉलम में यहां पर डेटा भरेंगे, टेक्स्ट भरेंगे, आपका डेटा जितनी बड़ी साइज का होगा ऑटोमेटिक कॉलम की साइज उतनी करना है, उसे बोला जाता है ऑटोफिट। ऑटोफिट मतलब जितनी साइज का कॉलम में डेटा टाइप किया जाएगा उतनी साइज का कॉलम ऑटोमेटिक हो जाना चाहिए, उसे बोला जाता है ऑटोफिट। तो बोल्ड से तो कोई मतलब है नहीं, कट करने से कोई मतलब नहीं है, यहां पर डॉक्यूमेंट को रीडेबल बनाने से भी मतलब नहीं है। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, कॉलम में सबसे लंबे सेल में टेक्स्ट के रूप में केवल उतना ही चौड़ा होने के लिए प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को प्रारूपित करें। मतलब आपके कॉलम में जो सबसे बड़ी साइज का टेक्स्ट होगा, जो सबसे बड़ी साइज का सेल होगा, पूरे कॉलम की चौड़ाई ऑटोमेटिक उतनी ही हो जाएगी, वह कहलाता है ऑटोफिट। उसका नाम ही है ऑटोफिट। ऑटोफिट मतलब ऑटोमेटिक फिट करना। आप कॉलम में जितनी साइज का टेक्स्ट टाइप करेंगे ऑटोमेटिक कॉलम की चौड़ाई उतनी बढ़ जाएगी, उसे बोला जाता है ऑटोफिट। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कॉलम में सबसे लंबे सेल में टेक्स्ट के रूप में केवल उतना ही चौड़ा होने के लिए प्रत्येक कॉलम की चौड़ाई को प्रारूपित करें। मतलब जो सबसे बड़ी साइज का टेक्स्ट आपने टाइप किया है ऑटोमेटिक सभी कॉलम सभी सेल की साइज को उतना फिट कर दिया जाएगा। किस बटन के द्वारा? ऑटो फिट बटन के द्वारा। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में फाइल टैब पर जाने के लिए निम्न में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में फाइल टैब पर जाने के लिए निम्न में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? एक और क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है, यदि हमें एमएस वर्ड के फाइल टैब पर या फाइल मेन्यू पर जाना है तो हम कौन सी कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग करेंगे? आपको याद रखना है एमएस वर्ड में एक फाइल मेन्यू होता है या फाइल टैब होता है और आठ प्रकार के टैब भी होते हैं, जैसे कि home tab, insert tab, design tab, view tab, review tab. हर टैब की, हर मेन्यू की अपनी एक शॉर्टकट की होती है। यदि आपको फाइल मेन्यू पर जाना है तो शॉर्टकट की होती है alt plus F. Alt plus F से आप फाइल मेन्यू पर जा सकते हैं, फाइल मेन्यू को ओपन कर सकते हैं। फाइल की शॉर्टकट की एफ से स्टार्ट होती है। इसी प्रकार से होम टैब पर जाने के लिए ऑल्ट प्लस एच का यूज किया जाता, alt plus H. Insert tab पर जाने के लिए, इंसर्ट टैब पर जाने के लिए ऑल्ट प्लस एन का यूज किया जाता है और डिजाइन टैब पर जाने के लिए ऑल्ट प्लस जी का यूज किया जाता है। आपको सभी टैब की शॉर्टकट की जरूर याद कर लेनी है। फाइल टैब की शॉर्टकट की क्या है? Alt plus F. इसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं। एमएस वर्ड में आप देख सकते हैं एक फाइल टैब है या फाइल मेन्यू है। इसके अलावा home tab, insert tab, design tab, आठ प्रकार के टैब होते हैं। यदि आप कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करेंगे तो आपको हर टैब का एक कैरेक्टर शो किया जाता है। यह उस टैब की शॉर्टकट की है। आप कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करें तो आप देख सकते हैं एफ किसके लिए है? फाइल मेन्यू के लिए। एच किसके लिए है? होम टैब के लिए। एन किसके लिए है? इंसर्ट टैब के लिए। जी है डिजाइन टैब के लिए। पी है लेआउट टैब के लिए। एस है रेफरेंस टैब के लिए। एम है मेलिंग टैब के लिए। आर है रिव्यू टैब के लिए और डब्ल्यू है व्यू टैब के लिए। आपको यह जरूर याद कर लेने हैं क्योंकि इनका एक क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है किसी भी टैब का। हमसे पूछा गया था फाइल टैब के लिए, फाइल मेन्यू के लिए, तो शॉर्टकट की होती है alt plus F. Alt plus F से फाइल मेन्यू या फाइल टैब ओपन हो जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, alt plus F. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है एमएस एक्सेल में रेंज को किस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है? एमएस एक्सेल में रेंज को किस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है? यह क्वेश्चन एमएस एक्सेल से पूछा गया है। एमएस एक्सेल में रेंज को किस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है? एमएस एक्सेल एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है जो डेटा को रो और कॉलम में अरेंज करने की सुविधा प्रदान करता है। एमएस एक्सेल में जो पेज दिया जाता है उसे वर्कशीट कहते हैं। वर्कशीट मल्टीपल रो और कॉलम का कलेक्शन होती है। रो को नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता है और कॉलम को अल्फाबेट से एबीसीडी से रिप्रेजेंट किया जाता है। रो को नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं और कॉलम को अल्फाबेट से रिप्रेजेंट करते हैं। जब एक रो और कॉलम मिलता है तो सेल क्रिएट होता है। सेल, यह जो बॉक्स बनता है इसे कहा जाता है सेल। हर सेल का अपना एक एड्रेस होता है। जैसे इस सेल का एड्रेस बनेगा बी टू, बी टू, पहले कॉलम का नाम फिर रो का नंबर। हर सेल का अपना एक एड्रेस होता है। एक सेल का एड्रेस तो यह है, लेकिन यदि हम एक साथ मल्टीपल सेल को यूज करेंगे तो उसके लिए किया जाता है रेंज का यूज। मल्टीपल सेल को एक साथ यूज करने के लिए रेंज का यूज किया जाता है। रेंज को इस प्रकार से लिखा जाता है, जैसे हमने लिखा ए वन कॉलन ए टेन, मतलब हमें ए वन सेल से लेकर ए टेन तक के सेल पर वर्क करना है, तो बीच में लगाना पड़ता है कॉलन। कॉलन का मतलब है रेंज। एमएस एक्सेल में जब हमें मल्टीपल सेल पर वर्क करना होता है तो हम रेंज का यूज करते हैं और रेंज को कॉलन सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है, कॉलन से। मतलब एमएस एक्सेल में मल्टीपल सेल को रेंज कहा जाता है और रेंज को कॉलन सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आईपी एड्रेस की वैलिड क्लास नहीं है? निम्न में से कौन आईपी एड्रेस की वैलिड क्लास नहीं है? यह क्वेश्चन आईपी टॉपिक से संबंधित है और यदि आपने हमारे प्रीवियस वीडियो को देखा है तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में भी हमने आईपी टॉपिक से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन तैयार करे थे। आज हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से कौन आईपी एड्रेस की वैलिड क्लास नहीं है? आईपी टॉपिक CPCT exam के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आईपी से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बनता है, आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है? आईपी का फुल फॉर्म होता है internet protocol. Internet protocol IP का फुल फॉर्म क्या होता है। आईपी एड्रेस क्या होता है? आईपी एड्रेस प्रत्येक कंप्यूटर का एक यूनिक नंबर होता है जिससे उस कंप्यूटर को नेटवर्क में आइडेंटिफाई किया जाता है। किसी भी कंप्यूटर को नेटवर्क में पहचानने के लिए आईपी एड्रेस का यूज किया जाता है। आईपी एड्रेस की टोटल पांच क्लास होती हैं। आईपी एड्रेस की टोटल पांच क्लास होती हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक होती हैं। आईपी एड्रेस की पांच क्लास होती हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक होती हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से कौन आईपी एड्रेस की वैलिड क्लास नहीं है? तो क्लास पांच है ए से लेकर ई तक, मतलब ऑप्शन नंबर ए तो है, ऑप्शन नंबर सी भी है, ऑप्शन नंबर डी भी है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी गलत है। यहां पर क्लास जी नाम की कोई आईपी एड्रेस क्लास नहीं होती है। क्लास ए होती है, बी होती है, सी होती है, डी होती है और ई होती है, लेकिन क्लास जी आईपी एड्रेस की कोई क्लास नहीं होती है। आपको दो तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं।
आईपी प्रोटोकॉल के कितने वर्जन होते हैं? आईपी प्रोटोकॉल के दो वर्जन होते हैं, एक होता है आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 4, एक होता है IP protocol version 6। IP protocol के दो वर्जन हैं, IP protocol version 4, IP protocol version 6। IP protocol version 4 में आईपी एड्रेस की साइज होती है 32 बिट्स, 32 बिट, जबकि आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 6 में आईपी एड्रेस की साइज होती है 128 बिट्स, मतलब 128 बिट्स। तो यहां पर हमने आईपी से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन तैयार करे। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B class G. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, रघु एक एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट पर काम कर रहा है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि प्रत्येक वाक्य का पहला अक्षर बड़ा मतलब कैपिटल ना हो, इसके लिए उसे किस विकल्प को बंद करना होगा। रघु एक एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट पर काम कर रहा है, एक रघु नाम का यूजर है जो एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट पर वर्क कर रहा है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि प्रत्येक वाक्य का पहला अक्षर कैपिटल ना हो, पहले अक्षर को कैपिटल टाइप नहीं करना है, इसके लिए उसे किस विकल्प को बंद करना होगा। आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि यदि आप एमएस वर्ड में वर्क कर रहे हैं और एमएस वर्ड में वर्क करते समय जब भी आप कोई सेंटेंस टाइप करते हैं, वाक्य टाइप करते हैं, तो उसका पहला अक्षर अपने आप कैपिटल टाइप हो जाता है। हमें उस पहले अक्षर को कैपिटल टाइप नहीं करना है, तो हम कौन से विकल्प को बंद कर देंगे, कौन से ऑप्शन को ऑफ कर देंगे। यह क्वेश्चन एमएस वर्ड के चेंज केस नाम के टॉपिक से पूछा गया है। चेंज केस, एमएस वर्ड में चेंज केस नाम का एक फीचर होता है जो कि एमएस वर्ड के होम टैब में प्राप्त होता है, होम टैब में, और change case option font group में प्राप्त होता है, फॉन्ट ग्रुप में। Change case option home tab में प्राप्त होता है, फॉन्ट ग्रुप में प्राप्त होता है। एमएस वर्ड में टोटल 5 प्रकार के केस यूज किए जाते हैं। एमएस वर्ड में टोटल 5 प्रकार के केस यूज किए जाते हैं। चेंज केस की शॉर्टकट की शिफ्ट प्लस एफ थ्री होती है। चेंज केस की शॉर्टकट की शिफ्ट प्लस एफ थ्री होती है और शॉर्टकट की से केवल 3 प्रकार के केस यूज किए जा सकते हैं। होते टोटल 5 केस हैं, लेकिन शॉर्टकट की से केवल हम 3 प्रकार के केस यूज कर सकते हैं। एमएस वर्ड का जो डिफॉल्ट केस होता है, डिफॉल्ट केस वह होता है सेंटेंस केस। एमएस वर्ड का डिफॉल्ट केस कौन सा होता है? Sentence case. सेंटेंस केस मतलब जब भी आप कोई वाक्य टाइप करते हैं, कोई सेंटेंस टाइप करते हैं, तो ऑटोमेटिक उस सेंटेंस के पहले अक्षर को कैपिटल टाइप कर दिया जाता है। इसी का हमसे क्वेश्चन पूछा गया है।
जब आप एमएस वर्ड में टाइपिंग करते हैं तो पूरे सेंटेंस का, पूरे वाक्य का पहला अक्षर ऑटोमेटिक कैपिटल टाइप होता है और बाकी सभी अक्षर स्मॉल में टाइप होते हैं, क्योंकि एमएस वर्ड का डिफॉल्ट केस कौन सा होता है? Sentence case. यदि हम इसे ऑफ कर देंगे तो हमारा जो पहला अक्षर कैपिटल टाइप होता है वह बंद हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी क्या है? Option number A, sentence case. Sentence case पूरे सेंटेंस के पहले अक्षर को कैपिटल टाइप करता है और बाकी सभी अक्षर को स्मॉल लेटर में टाइप करता है। इसको ऑफ करने से पहला अक्षर कैपिटल में टाइप नहीं होगा। यह क्वेश्चन चेंज केस टॉपिक से संबंधित है। इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। आप देख सकते हैं अभी हमने एमएस वर्ड में जो टेक्स्ट टाइप किया है इसमें पूरे सेंटेंस का जो पहला अक्षर है, यह हमारा एक सेंटेंस है। इस पूरे सेंटेंस का पहला अक्षर बस कैपिटल है, बाकी सब स्मॉल है। जहां से सेंटेंस स्टार्ट हुआ है वहां पर पहला कैरेक्टर कैपिटल में लिखा गया है, क्योंकि एमएस वर्ड का डिफॉल्ट केस कौन सा होता है? Sentence case, default case. और यदि हम इसे बंद कर देंगे तो हमारे सेंटेंस का जो पहला अक्षर कैपिटल है वह स्मॉल हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। इसके अलावा दूसरा केस कौन सा होता है? Lower case. लोअर केस में क्या होगा? जो भी टेक्स्ट आप टाइप करेंगे वह पूरा स्मॉल लेटर में टाइप किया जाएगा। अपर केस होता है एक, अपर केस मतलब पूरा टेक्स्ट कैपिटल में टाइप किया जाएगा। एक होता है कैप्सलाइज ईच वर्ड या कैपिटलाइज ईच वर्ड, जिसमें हर शब्द के पहले अक्षर को कैपिटल कर दिया जाता है। एक होता है टॉगल केस। टॉगल केस क्या करता है? टॉगल केस स्मॉल लेटर को कैपिटल में बदल देता है और कैपिटल लेटर को स्मॉल में बदल देता है, मतलब केस को रिवर्स कर देता है। टॉगल केस का कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सा केस टेक्स्ट के केस को रिवर्स करता है, वह होता है टॉगल केस। यदि आपने कैपिटल में टाइप किया होगा तो यह उसको स्मॉल में बदल देगा और स्मॉल में टाइप किया होगा तो यह उसे कैपिटल में बदल देता है। यह होता है टॉगल केस। तो हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया था वह चेंज केस टॉपिक से संबंधित था और हमने चेंज केस टॉपिक से संबंधित सभी प्रकार के क्वेश्चन को एक साथ तैयार किया। इस क्वेश्चन का आंसर है option number A, sentence case. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में लाइन स्पेसिंग को फॉर्मेट करने का क्रम नीचे दिया गया है, इसमें रिक्त स्थान पर आने वाले उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। एमएस वर्ड में लाइन स्पेसिंग को फॉर्मेट करने का क्रम नीचे दिया गया है, इसमें रिक्त स्थान पर आने वाले उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। हमें एमएस वर्ड में यदि लाइन स्पेसिंग की फॉर्मेटिंग करनी है तो उसके लिए हमें एक प्रोसेस यूज करनी होती है, स्टेप्स यूज करने होते हैं जो कि हमें नीचे दिए गए हैं, जिसमें ब्लैंक स्थान पर क्या आएगा हमें यह बताना है। सबसे पहले होम टैब पर जाना होगा। होम टैब के अंतर्गत आपको ब्लैंक सेलेक्ट करना है और वहां पर आपको मिल जाएगा लाइन और पैराग्राफ स्पेसिंग। मतलब एमएस वर्ड में यदि आपको लाइन स्पेसिंग को सेट करना है, चेंज करना है, तो आप होम टैब के अंतर्गत कौन सा ऑप्शन यूज करेंगे। जो लाइन स्पेसिंग है, पैराग्राफ स्पेसिंग है, वह पैराग्राफ के अंतर्गत होती है, पैराग्राफ ग्रुप में होती है। एमएस वर्ड के होम टैब में पैराग्राफ सेक्शन होता है, पैराग्राफ ग्रुप होता है, जिसमें लाइन स्पेसिंग और पैराग्राफ स्पेसिंग से संबंधित सभी प्रकार के ऑप्शन होते हैं। आपको यहां पर और भी कुछ क्वेश्चन तैयार करने हैं। लाइन स्पेसिंग क्या होती है? लाइन स्पेसिंग दो लाइनों के बीच का वर्टिकल स्पेस होता है, वर्टिकल गैप होता है, इसे कहा जाता है लाइन स्पेस। दो लाइनों के बीच में जो वर्टिकल मतलब लंबाई में डिस्टेंस होता है, गैप होता है, उसे कहा जाता है लाइन स्पेसिंग। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट लाइन स्पेसिंग होती है 1.15। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट लाइन स्पेसिंग होती है 1.15। इसके अलावा आप वन लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हैं कंट्रोल प्लस वन शॉर्टकट की से। आप डबल लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हैं कंट्रोल प्लस टू शॉर्टकट की से। आप 1.5 लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हैं कंट्रोल प्लस फाइव शॉर्टकट की से। तो दो लाइन के बीच का जो वर्टिकल गैप होता है, स्पेस होता है, उसे कहा जाता है लाइन स्पेसिंग। लाइन स्पेसिंग में डिफॉल्ट लाइन स्पेसिंग होती है 1.15। आप वन लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हो कंट्रोल वन से, टू लाइन या डबल लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हो कंट्रोल टू से, और 1.5 लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हो कंट्रोल प्लस फाइव से। जो लाइन स्पेसिंग है वह होम टैब के पैराग्राफ ग्रुप में प्राप्त होती है। इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है। आप देख सकते हैं जो पैराग्राफ में लाइन टाइप की गई हैं, सभी लाइन के बीच में कुछ वर्टिकल स्पेस है जिसे कहा जाता है line spacing. Line spacing option home tab में पैराग्राफ ग्रुप में होता है लाइन स्पेसिंग और पैराग्राफ स्पेसिंग के नाम से। यहां पर आपको कई प्रकार की लाइन स्पेसिंग दी जाती है, one, one point one five, one point five, two, two point five, three. यह होती है line spacing. Default line spacing होती है 1.15। आप कंट्रोल वन से सिंगल लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हो, कंट्रोल टू से डबल लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हो, कंट्रोल फाइव से 1.5 लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हो। तो यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पैराग्राफ। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड के प्रूफिंग ग्रुप में वर्ड काउंट विकल्प के अंतर्गत आंकड़ों की संख्या कितनी होती है? एमएस वर्ड के प्रूफिंग ग्रुप में वर्ड काउंट विकल्प के अंतर्गत आंकड़ों की संख्या कितनी होती है? एमएस वर्ड का एक और क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, एमएस वर्ड के प्रूफिंग ग्रुप में वर्ड काउंट विकल्प के अंतर्गत आंकड़ों की संख्या कितनी होती है? एमएस वर्ड का जो प्रूफिंग ग्रुप है यह रिव्यू टैब में होता है, रिव्यू टैब में, और रिव्यू टैब के अंदर आता है प्रूफिंग ग्रुप। प्रूफिंग ग्रुप में spelling and grammar, thesaurus, word count, इस प्रकार के कई ऑप्शन होते हैं। एक ऑप्शन होता है वर्ड काउंट, जो कि हमारे डॉक्यूमेंट की स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट शो करता है, स्टैटिकल रिपोर्ट, जिसमें यह बताया जाता है कि आपने कितने पेज टाइप करे हैं, कितने पैराग्राफ टाइप करे हैं, कितनी लाइन टाइप करी हैं, कितने कैरेक्टर टाइप करे हैं। यह जानकारी शो करता है word count option. Word count option review tab में प्रूफिंग ग्रुप में होता है, जो कि हमारे डॉक्यूमेंट से संबंधित स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट शो करता है, जिसमें हमारे डॉक्यूमेंट की इंफॉर्मेशन होती है। वर्ड काउंट की शॉर्टकट की होती है control shift G, control shift G word count की शॉर्टकट की होती है। वर्ड काउंट ऑप्शन के अंदर छह प्रकार के आंकड़े या छह प्रकार की स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट शो की जाती है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D six. MS Word के प्रूफिंग ग्रुप में वर्ड काउंट विकल्प के अंतर्गत आंकड़ों की संख्या सिक्स मतलब छह होती है। इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। यदि हम एमएस वर्ड में रिव्यू टैब के अंदर प्रूफिंग ग्रुप में वर्ड काउंट ऑप्शन को ऑन करते हैं तो हमें बताया जाता है हमने कितने पेज टाइप करे हैं, कितनी लाइन टाइप करी है, कितने वर्ड हैं, कितने कैरेक्टर हैं, कितने पैराग्राफ हैं। यहां पर एक स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट शो की जाती है जिसमें छह प्रकार की इंफॉर्मेशन होती है, pages, words, characters no space, characters with space, paragraph और लाइंस। इस ऑप्शन की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट जी। इस क्वेश्चन को हमसे पूछा गया था, वर्ड काउंट ऑप्शन से संबंधित है, जिसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सिक्स। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, एमएस वर्ड में लाइन और पैराग्राफ स्पेसिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? एमएस वर्ड में लाइन और पैराग्राफ स्पेसिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? एमएस वर्ड का एक और क्वेश्चन हमें मिला जो कि लाइन स्पेसिंग और पैराग्राफ स्पेसिंग से संबंधित ही है। इससे संबंधित एक और क्वेश्चन अभी हमने तैयार किया था। यह क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, एमएस वर्ड में लाइन और पैराग्राफ स्पेसिंग के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन नंबर ए क्या है?
आप यह नियंत्रित नहीं कर सकते हैं कि पैराग्राफ के पहले और बाद में कितनी जगह छूटी रहेगी। आप यह नियंत्रित नहीं कर सकते हैं कि पैराग्राफ के पहले और बाद में कितनी जगह छूटी रहेगी। यह तो गलत है। हम सेट कर सकते हैं कि पैराग्राफ के पहले कितना स्पेस रहेगा और बाद में कितना रहेगा। ऑप्शन नंबर बी क्या है? सभी फॉर्मेटिंग को सेव करने के लिए आप एमएस वर्ड के सेट एज डिफॉल्ट फीचर का उपयोग कर सकते हैं। यह कथन सही है, यह स्टेटमेंट करेक्ट है। आपने जो भी फॉर्मेटिंग करी है उनको सेव करने के लिए आप सेट एज डिफॉल्ट फीचर का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन क्या है? पैराग्राफ की प्रत्येक पंक्ति के बीच के अंतराल को लाइन स्पेसिंग कहा जाता है। पैराग्राफ की प्रत्येक लाइन के बीच के डिस्टेंस को, गैप को लाइन स्पेसिंग कहा जाता है। यह स्टेटमेंट भी सही है। और लास्ट क्या है? एमएस वर्ड में आप लाइन स्पेसिंग कस्टमाइज कर सकते हैं, यह भी सही है। हम लाइन स्पेसिंग को चेंज कर सकते हैं। यहां पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि यहां पर बोला गया है आप यह कंट्रोल नहीं कर सकते हैं कि पैराग्राफ के पहले और बाद में कितनी जगह छूटी रहेगी। हम कंट्रोल कर सकते हैं, हम यह डिसाइड कर सकते हैं कि पैराग्राफ के पहले और पैराग्राफ के बाद में कितना स्पेस रहेगा। आफ्टर और बिफोर स्पेस को सेट करके हम यह कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब यह स्टेटमेंट गलत है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर होगा। हम यह कंट्रोल कर सकते हैं कि पैराग्राफ के पहले और पैराग्राफ के बाद में कितना स्पेस रहेगा। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो आज की वीडियो में हमने cpct exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा है। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई क्वेश्चन और भी तैयार करने मिल जाते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।